Ji guys welcome to my channel kkg classes. आपका kkg classes पर स्वागत है। इस लेक्चर में kkg classes के इस लेक्चर में मेरे दोस्त आज पढ़ाने वाला हूँ class 12 की हिंदी का। ये bihar board के class 12 का हिंदी है मेरे दोस्त, याद रखना। ये bihar board के class 12 की हिंदी की बात करें मेरे दोस्त, जिसमें आपको टॉप 50 vvi subjective question लेके आया हूँ, गेसिंग subjective question, जिसका मैं ऑलरेडी 20 क्वेश्चन पढ़ा चुका हूँ मेरे दोस्त। उसका लेक्चर आपको kkg classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगा, जिसका प्लेलिस्ट बना हुआ है, जिस प्लेलिस्ट में से आप ए टू जेड वीडियो देख सकते हैं, ठीक है ना। टॉप 50 गेसिंग क्वेश्चन है, जिसमें subjective question है, जो आपके एग्जाम में टोटल 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसी 10 क्वेश्चन का ये तैयारी चल रहा है। क्योंकि हम पार्ट बाय पार्ट पढ़ते हैं, ऑब्जेक्टिव का सेशन अलग होता है, subjective अलग, लॉन्ग क्वेश्चन अलग, मतलब हर एक चीज का पढ़ाया जाएगा मेरे दोस्त। तो टॉप 50 vvi guess subjective question है, लघुत्तरीय प्रश्न उत्तर है। चलो लेक्चर को शुरू करते हैं। ये लेक्चर नंबर 3 है, क्योंकि आपको पता ही है इससे पहले ऑलरेडी 2 लेक्चर दे चुका हूँ। ये लेक्चर नंबर 3 है। चलो लेक्चर को शुरू करते हैं। तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में मेरे दोस्त आपको बता दें कि अभी तक आपने पीडीएफ नोट्स नहीं लिया है तो कहाँ है यार, आप देखो कितना हो कहीं से पढ़ लीजिएगा, लेकिन आपको सटीक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर चाहिए, आपको अच्छे से अच्छे नंबर गेन करना है, उसके लिए आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सजेशन चाहिए आपको, जिसमें आपको 500 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है ना, 500 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, 50 शॉर्ट क्वेश्चन, 20 लॉन्ग क्वेश्चन, फिर ग्रामर का आपको पच-, 500 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, फिर आपको लेखक, मतलब ये हिंदी का है, इस अनुसार सिर्फ हिंदी है, फ-, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, साइंस वाले की बात कर लें तो साइंस में ऑल सब्जेक्ट, आर्ट्स में ऑल सब्जेक्ट, सबका पीडीएफ आपको मिल जाएँगे। पूरा सेलेक्टेड क्वेश्चन का नंबर दिख रहा है, कंटेक्ट जरूर कीजिएगा। तो 21 नंबर क्वेश्चन है, क्या है मेरे दोस्त क्वेश्चन है, तुलसी को किस वस्तु की भूख है? तुलसीदास, तुलसी मतलब तुलसीदास की किस वस्तु की भूख है मेरे दोस्त, ये क्वेश्चन आपसे पूछता है। और ये क्वेश्चन 2010, 14 और 18 के एग्जाम में पूछा गया कि तुलसीदास की किसकी भूख है? भाई उस, उनकी भूख है भक्ति की भूख है, श्री राम की, मतलब श्री राम जो है उनकी भूख है। तो ये कहता है कि तुलसीदास गरीबों के, गरीबों के यहाँ पे नेत्र, यहाँ पे नेत्रा भाव श्री राम से कहते हैं, यानी कि जो गरीबों के नेत्रा भाव कहने का मतलब हुआ गरीबों का मसीहा, कहने का मतलब गरीबों का मसीहा, ठीक है ना। तो यहाँ पे तुलसी गरीबों के मसीहा भगवान श्री राम से कहते हैं कि हे प्रभु, मैं, मैं आपकी भक्ति का भूखा हूं, जन्मों जन्म से भूखा हूं, आपकी भक्ति का, मैं आपको, ठीक है, आपकी भक्ति का भूखा जन्म जन्म से हूं, मुझे भक्ति रूपी अमृत का यहाँ पे पान करने दे, यानी कि मुझे भक्ति में लीन होने दे और अपने चरणों से धोल का पीने दे, यानी कि जो अमृत है, भक्ति की अमृत है, उसको पीने दे आप अपने तरफ से, या मुझे कुछ आप अपने तरफ से आशीर्वाद दे। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन कहा गया है कि तुलसीदास को किस चीज की भूख है, तो तुलसीदास गरीबों की निद्रा मतलब मसीहा, ठीक है ना, यहाँ पे।
तेतरा, ठीक है ना, गरीबों के तेतरा भगवान, ठीक है ना, यहाँ पे त्रेता भगवान श्री राम से कहते हैं, त्रेता भगवान श्री राम से कहते हैं कि यहाँ पे प्रभु, प्रभु मैं आपकी भक्ति का भूखा जन्मों जन्म से हूँ, ठीक है ना, मुझे, ठीक है ना, मुझे भक्ति रूपी अमृत का पान करने दे। और ये क्वेश्चन बहुत प्यारा है और अपने तरीका से भी इसको लिख सकते हैं। तो आप अपने तरीके से कैसे लिख सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। लिखने का कोई भी क्वेश्चन आंसर बनाना बहुत ईजी होता है। तो सीधा क्वेश्चन क्या है, तुलसीदास किसकी भूख है, तो सीधा लिखना तुलसीदास को श्री राम के, श्री राम की महिमा का भूख है, श्री राम की भक्ति का भूख है। वह चाहते हैं कि श्री राम मुझे अमृत रूपी भक्ति का पान करने दे या जलपान करने दे। इस प्रकार से भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये डेफिनेशन भी बहुत इजी और बहुत सटीक है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं मेरे दोस्त। टू नंबर क्वेश्चन है, छत्रसाल की तलवार कैसी है। क्वेश्चन है छत्रसाल की तलवार कैसी है मेरे दोस्त, ये भी क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो याद रखना छत्रवार, यहाँ पे छत्रसाल की तलवार, यहाँ पे छत्र, यहाँ पे छत्रसाल की तलवार है प्रयाल, प्रयामकारी सूर्य जैसा है। क्वेश्चन है यहाँ पे प्रलय, प्रलयकारी सूर्य की तरह है, ठीक है ना। वह, वह हाथियों को, हाथियों को यहाँ पे गाजर मूली की तरह काट डालती है। शत्रुओं के गले, शत्रुओं के गले के, गले के यहाँ पे नागिन की तरह यहाँ पे लिपटी है। यहाँ पे जयशंकर जी को, जयशंकर जी को क्या लगता है, मतलब यहाँ पे जो क्वेश्चन कहा, पहला बात समझने का प्रयास करो कि यहाँ पे छत्रसाल की तलवार कैसी है। तो तलवार की तुलना किससे हो रहा है, तो तलवार की तुलना हो रहा है यहाँ पे प्रलयकारी सूर्य की तरह, क्योंकि प्रलयकारी सूर्य जो होता है जिस तरह शत्रुओं के हाथी, जो गज होता है हाथी, हाथियों को गाजर मूली की तरह काट कर अपने गले में पहन लेता है कौन यहाँ पे, तो यहाँ पे प्रलयकारी सूर्य, उसी तरह यह तलवार है जो शत्रुओं को, मतलब शत्रुओं के एकदम गर्दन उड़ा के अपना मतलब बदला लेने के लिए बराबर है। यानी कि किससे तुलना किया गया है, तो प्रलयकारी सूर्य की तलवार जो है उससे छत्रसाल की तलवार की तुलना किया जा रहा है। क्वेश्चन है कि छत्रसाल की तलवार प्रलयकारी सूर्य जैसा है, मतलब उसी के जैसा है। वह क्या है, वह हाथियों को गाजर मूली की तरह काट डालती है, हाँ, गाजर मूली की तरह एकदम काट डालती है, शत्रुओं के गले नागिन की तरह लपटी है। जयशंकर प्रसाद जी यानी कि लेखक जो हमारे, तो शंकर जी को यह तलवार, यानी कि जो यहाँ पे शंकर जी की बात है, तो शंकर जी की यह तलवार अपने शत्रुओं को सिर काट काट कर यहाँ पे मुंडमाला देती है। जो शंकर जी का यह तलवार है, शत्रुओं को सिर काट काट कर क्या करते हैं, मतलब मुंडमाला, मतलब माला होता है, माला बनाते हैं। अब काली देख के देखिएगा वो आदमी का मूड़ी काट काट के माला पहने हुए तो मुंड माला देती है। वही कहा छत्रसाल के तलवार कैसा है, तो प्रलयकारी सूर्य जैसा है। वह हाथियों को गज को मूल, गाजर मूली की तरह काट डालता है। क्या मेरे दोस्त, गाजर मूली की तरह काट डालता है। आप ये शत्रु के गले, क्या शत्रु के गले नागिन की तरह, क्या है, नागिन की तरह यहाँ पे।
जाली पट्टी है, ठीक है ना, यहाँ पे नागिन की तरह जाली पट्टी है। यह शंकर को बहुत प्यारा है, ठीक है ना, यह शंकर को, यह शंकर का तलवार बहुत प्यारा है, जो शत्रुओं को मुंडी काट काट कर, शत्रुओं के सिर काट काट कर क्या कर सकता है, वह मुंडमाला बना सकता है। यह इसके लिए छत्रसाल की तलवार है। और ये क्वेश्चन 20 और 21 के एग्जाम में पूछा गया है। इसका पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हो, केवल हिंदी नहीं, हिंदी इंग्लिश के साथ ऑल सब्जेक्ट आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का नंबर नीचे दिख रहा है, कंटेक्ट जरूर कीजिएगा मेरे दोस्त, बहुत कम प्राइस रखा गया। आपको क्वेश्चन कह रहा है, तेईस नंबर क्वेश्चन है, प्रातः काल का नभ कैसा है? और ये क्वेश्चन 2011, 2007, 2017, 2011, 2020 के एग्जाम में पूछा गया है। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि प्रातः काल का नभ कैसा है। तो मेरे दोस्त प्रातः काल का नभ नीले शंख के समान बहुत नीला नीला था। क्वेश्चन है प्रातः काल का जो नभ है वो नीले शंख की तरह, नीले शंख की तरह, शंख के समान बहुत नीला है, नीले शंख की तरह बहुत नीला है प्रातः काल के नभ। आगे बढ़ते हैं, उसमें, उसमें नीले शंख का आकर्षक था, उसमें नीले शंख का आकर्षक था। थोड़ी देर बाद आकाश क्या हो जाता है, आकाश का रंग नीला वर्ण से शंख के वर्ण में परिवर्तित हो जाता है। यानी थोड़ी देर बाद जो आकाश का जो रंग है वो नीले, आकाश का जो रंग है नीले वर्ण से शंख के वर्ण में परिवर्तित हो जाता है, नीले वर्ण से शंख के वर्ण में परिवर्तित हो जाता है। यह हो गया, हो गया था, अर्थात अंत में आकाश सोने के रंग में डूबा हुआ सा देखने लगता है। इसी को बेसिकली कहा जाए प्रातः काल का नभ कैसा है। तो प्रातः काल के नभ पहले बेसिकली क्या है कि वह क्या है, नीले शंख के समान है, नीला दिखाई देता है, लेकिन कुछ समय बाद वह सोना, सोने के रंग में रंग जाता है, सोने के रंग में डूब जाता है। तो सिंपल मेरे दोस्त क्वेश्चन है कि प्रातः काल के नभ नीले शंख के समान बहुत नीला है, ठीक है, उसके नीले यहाँ पे नीले जो शंख है, शंख का आकर्षक था। थोड़ी देर बाद आकाश क्या हो जाता है, आकाश का रंग नीला वर्ण में शंख के रूप में परिवर्तित हो गया था, ठीक है ना। और साथ में अर्थात रंग का आकार या जो आकाश का जो रंग है वो सोने के रंग में डूब जा, डूबा हुआ सा दिखाई पड़ने लगता है कुछ देर बाद। तो इसके लिए यह क्वेश्चन आपको बहुत प्यारा है, डिफिनेशन क्लियर है और डिफिनेशन से आप आराम से इसको याद कर सकते हैं, शायद इसमें कुछ समझने की आवश्यकता है नहीं क्योंकि हिंदी है और हिंदी में आप अगर दो से तीन बार पढ़ोगे एक बार याद हो जाएगा। इसका पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हो टेलीग्राम से और जो नंबर दिख रहा है कंटेक्ट करके आप परचेज कर सकते हो। अगले क्वेश्चन है चौबीस नंबर क्वेश्चन है, जन जन का एक चेहरा। क्वेश्चन है जन जन का एक चेहरा एक कवि का क्या कहना है, लेकिन जन जन का एक चेहरा एक से कवि का क्या तात्पर्य है। देखो जन जन का एक चेहरा का मतलब हुआ दुनिया में हर एक व्यक्ति का चेहरा समान है, कोई ऊंच नीच नहीं है। तो कहने का मतलब है देखिए जन जन का चेहरा एक से कवि का तात्पर्य है कि पीड़ित संघर्षशील जनता की एक रूपता क्या है, एक रूपता तथा समान चेतनशीलता से है। यानी कि उनको कहने का मतलब है कि कोई ऊंच नीच नहीं है, कोई मतलब इसमें बड़ा नहीं, कोई छोटा नहीं। तो ये कहा गया है कि जन जन की एक चेहरा से एक चेहरा, जन जन के एक चेहरा एक, जन जन के चेहरा एक से कवि का तात्पर्य है कि पीड़ित संघर्षशील जनता, जो पीड़ित है, बहुत सारे शोषण, शोषण हो रहे उनपे, तो पीड़ित संघर्षशील जनता यहाँ पे एक रूपता तथा समान चेतना से, चेतनशीलता से है, ठीक है ना। यहाँ कवि का यहाँ पे यहाँ पे संवेदना है, मतलब संवेदना क्या है, तो कवि के संवेदना है विश्व में, विश्व के तमाम देशों की संघर्षशील जनता के, संघर्षशील जनता के प्रति जाग, यहाँ पे जागरूक हुई है, उनके जनता के प्रति यह जागृत अपने अंदर एक हृदय में भावना जगी है कि यहाँ पे कोई ऊंच नीच नहीं है। तो ये कहा गया है कि यहाँ पे विश्व के तमाम देशों के संघर्षशील जनता जो संघर्ष कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, संघर्षशील जनता के प्रति उजागर हुई है। विश्व के समस्त देश नगर के जन जन का, जन जन का चेहरा क्या है, एक है। वही कहा विश्व के समान, विश्व के सभी नगर, गांव, देश, सभी का जन जन के चेहरा एक है। कवि का तात्पर्य यही है, क्योंकि यहाँ पे दुनिया विश्व की बात हो रही है, विश्व के कोई भी देश हो, कोई भी शहर हो, कोई भी नगर हो, हर एक संघर्षशील जनता का चेहरा एक ही है, उसको एक भावना से देखना चाहिए, ठीक है ना। तो वही कहा गया है कि जन जन के चेहरा एक से कवि का तात्पर्य है कि पीड़ित संघर्षशील जनता एकरूपता तथा समान चेतनशीलता से है। अर्थात यहाँ कभी यहाँ पे संवेदना विश्व के तमाम देश है, जो भी देश है, तमाम देशों के संघर्षशील जनता के प्रति उजागर हुई है और विश्व के समस्त देश नगर जन जन का चेहरा, जन जन का क्या चेहरा एक है। विश्व के सभी नगर देश आप गांव घर टोला मोहल्ला सभी के चेहरा एक है, जो संघर्षशील इस देश में जो जनता है। ये क्वेश्चन 2009, 10, 12, 13 और 18 के एग्जाम में पूछा गया, पांच बार एग्जाम में पूछ चुका है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, 25 नंबर क्वेश्चन क्या है कि तुलसीदास माता सीता से ही क्यों सहायता मांगते हैं। देखो मेरे दोस्त, तुलसीदास सीता से क्यों सहायता मांगते हैं, लेकिन उनको सहायता मांगना था बेसिकली उनका भक्ति जो था राम के प्रति था, लेकिन तुलसीदास सीता से ये बात क्यों कहते हैं, रीजन इसका ये है कि देखो आप राम जी जैसे है कि बहुत बड़ा राजा थे, ठीक है ना, राम जी भगवान के रूप थे, तो उनको डायरेक्ट उनका मुंड कैसा है, अब आदमी जैसे हमसे ही है तो डायरेक्ट हमसे अगर कोई सिफारिश लेके आएगा, जैसे कोई बात अगर कोई स्टूडेंट है, अगर हमारे पास कोई जहाँ मान ले हमारे पास सिफारिश लेके आएगा तो मैं डायरेक्ट हो सकूं उस आदमी को चिन्हने पहचानने से इनकार कर दूं, इनकार से कर सकता हूँ, लेकिन हमारे दोस्त हैं तो हमारे दोस्त से उनसे चिन्हा पर्ची कर लेगा, दोस्ती कर लेगा, तो दोस्त जब उसका सिफारिश लेके मेरे पास आएगा तो दोस्त कब आएगा मेरे पास, तो हमारे पास आएगा, बैठेगा, देखेगा मुंड अच्छा है तो बताएगा कि वो कह रहा था ऐसे काम करने के लिए।
तो क्योंकि मुंड देख कर बात करेगा ना भाई, अगर ऐसा ना कि हम गुस्सा में हो और आज जाके बम पटक दे कोई बात, बस हम और गुस्सा जाएँगे, तो इसलिए वो हमारा गुस्सा कौन पचा, हमारे परिवार वाला समझ सकता है, हमारे दोस्त लोग समझ सकता है। उसी अनुसार से राम जी का मूड कैसा है, किस मतलब किस सिचुएशन में वो है, उनका सबसे ज्यादा कौन ख्याल रख सकता है, सीता, क्योंकि सीता उनकी पत्नी थी, तो सीता जी उनके मूड के अनुसार से इनका संदेश पहुंचाएगा। तुलसीदास इसी वजह से सीता को कहते हैं, सीता का संदेश देते हैं कि आप उनसे कहिएगा, मेरा संदेश पहुंचाइएगा, जो भी संदेश था भक्ति के रूप में, ठीक है ना। आप सीता जी को यही खोजता है, वो सीता जी की इसलिए सहायता माँगता है कि सीता जी उनके अति प्रिय है, और सीता जी अगर ये बात कहेंगे भी, अगर गलत भी हमारा बात निकल गया तो सीता जी को समझ कर डांटेंगे नहीं, लेकिन हम पकड़ा गएंगे ना तो हमको तो डांट लग जाएगा। इसी वजह से सीता जी सहायता मांगते हैं। तो ये कहा गया, तुलसीदास मां सीता से अनुरोध करते हैं कि आप अवसर पाकर, अवसर पाकर प्रभु के पास मेरा विनय पत्रिका पहुँचा दीजिएगा, पहुँचा देना मतलब अवसर पाकर, अवसर मतलब देखकर उनका मूड कैसा है, ऐसा नहीं कि गुस्सा में तब पत्रिका दीजिए। देखो ऐसा खुशी का माहौल जब रहता है ना तो किसी का संदेश आराम से पढ़ लिया जाता है। वही कहा गया है, माँ सीता से अनुरोध करते हैं कि मैं अवसर पाकर, मौका देखकर, अवसर पाकर, अवसर पाकर प्रभु के पास मेरा, प्रभु मतलब श्री राम के पास मेरा विनय पत्रिका पहुँचा दीजिएगा, क्योंकि सीता राम के अति यहाँ पे सर्वाधिक प्रिय है। सीता जी राम के लिए काफी प्रिय थे, ठीक है ना, अति प्रिय है। वह राम के मुंड को देखकर, मुंड मतलब उनका स्वभाव कैसा है, ठीक है ना, मुंड को देखकर बात करेगी, मुंड को देखकर बात करेगी, क्योंकि घर का आदमी है तो कब मुंड गड़बड़ है कब ठीक है उनको भी पता चलेगा। तो मुंड को देखकर बात करेगी। जब राम प्रसन्न मुंड में होंगे, प्रसन्न मतलब खुशी के मुंड में, हैप्पी के मुंड में, तो तुलसी की पत्रिका पर जरूर ध्यान देंगे। अगर गुस्सा में व्यक्ति रहता है तो किसी का पत्रिका आता है, किसी का चिट्ठी आएगा, ध्यान उतना नहीं देता है कि गुस्सा में अगर फोन करे कोई बोलेगा भाई ऐसा काम है, अगर आदमी गुस्सा में है तो उस बात पर ध्यान है, अच्छा ठीक है हो जाएगा जाओ, ठीक है, ठीक है, तो क्या होता है पत्रिका पर ध्यान देंगे। यही कारण है कि तुलसीदास सीता से सहायता मांगते हैं। तो मैं आपको कारण समझा दिया था कि तुलसीदास मां सीता से अनुरोध करते हैं कि मेरा विनय पत्रिका प्रभु को आप अवसर पाकर पहुँचा दीजिएगा, क्योंकि सीता जी राम जी के अति प्रिय थे और प्रिय होने की वजह से उनके मूड को देखकर बात करेंगे। जब वह प्रसन्न मूड में होगा तो मेरा पत्रिका पर जरूर ध्यान देंगे, इसीलिए वह सीता से सहायता मांगते हैं। और यह क्वेश्चन का आंसर बहुत सटीक है और पीडीएफ नोट्स के लिए नंबर नीचे दिख रहा है, कंटेक्ट कर लीजिएगा। क्रैश कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है, बहुत कम प्राइस रखा गया है, ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा मेरे दोस्त, जहां पे आपको फुल कोर्स करा दिया जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं मेरे दोस्त, आपको छब्बीस नंबर क्वेश्चन क्या है, भूषण ने शिवाजी की तुलना मृगराज से क्यों की है? भूषण ने भूषण ने शिवाजी की तुलना, शिवाजी की तुलना मृगराज से क्यों किया है मेरे दोस्त? ये क्वेश्चन 2021, 2022, 2024 के एग्जाम में पूछा गया है कि भूषण ने मृगराज की तुलना भूषण से क्यों, मृगराज से तुलना क्यों किया है, यानी कि भूषण शिवाजी की तुलना मृगराज से क्यों किया है? तो सिंपल है, जिस तरह मृगराज हाथियों को, हाथियों पर आक्रमण कर उसे मार डाला करते थे, जिस तरह मृगराज हाथियों पर आक्रमण करके उसके मार डालते थे, ठीक उसी तरह शिवाजी शत्रुओं, शिवाजी शत्रु सेना पर आक्रमण कर उसे मार डाला करते थे। यानी कि आप यानी छिन्न भिन्न कर देते थे, यानी कि काट काट के एकदम छिन्नर भी तितर बितर जानते हैं ना, एकदम इधर उधर कर देते थे। तो जिस तरह से, जिस तरह से मृगराज हाथियों को काट के एकदम क्या करते थे, गाजर मूली की तरह काट डालते थे, उसी तरह से कहा गया है कि मृगराज हाथियों पर आक्रमण कर उसे मार डालते थे, ठीक उसी तरह शिवाजी सैनिकों पर आक्रमण कर, दुश्मनों पर आक्रमण कर उसे तितर बितर कर देते थे, छिन्न भिन्न कर देते थे। छिन्न मतलब उसको काट देते थे गाजर मूली की तरह, ठीक है ना, क्या कर छिन्न भिन्न कर देते थे। अतः भूषण की, भूषण ने शिवाजी की तुलना मृगराज से की है, क्योंकि दोनों का काम वही है। ये बेसिकली मृगराज क्या करते थे, हाथी को मार डालते थे, और शिवाजी क्या करते थे, शत्रुओं को मार डालते थे। दोनों में तो फर्क कुछ नहीं है, बस तो वो हाथी को मारते थे या शत्रु को मारते थे, और दोनों का काम वही एकदम पूरा एकदम बे, बेदर्दी से मारते थे, ठीक है ना, वही कहा गया है। तो शिवाजी की तुलना मतलब भूषण ने शिवाजी की तुलना मृगराज से की है, क्योंकि मृगराज हाथियों हाथियों पर आक्रमण कर उसे मार डालते थे, काट डालते थे। उसी तरह शिवाजी शत्रुओं पर यानी कि सेना पर आक्रमण कर उसे छिन्न भिन्न कर देते थे। अतः भूषण ने शिवाजी की तुलना मृगराज से की है। और ये क्वेश्चन 21, 22 और 24 के एग्जाम में पूछा गया है। अगले क्वेश्चन की बात करें, छब्बीस सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, पुत्र को छेना होने से क्या आ, भाव छुपा हुआ है? पुत्र का छेना हो, आ, छेना कहने कहने में क्या भाव छुपा हुआ है? देखो मेरे दोस्त, पुत्र का यहाँ पे छेना का शाब्दिक अर्थ होता है हिरन का शावक या बच्चा। देखो हिरन का जो बच्चा होता है बहुत प्यारा होता है, और उसी तरह सभी का बच्चा अपने लिए माँ के लिए प्यारा होता है। यहाँ तक माँ के लिए नहीं, हर एक व्यक्ति के लिए प्यारा होता है। किसी का बच्चा, चाहे गाय का भी बच्चा हो, वो भी बच्चे में बहुत प्यारा होता है। सियान होने वाले उसको दो डंडा देते हैं आप, वो अलग बात है, ठीक है। बच्चा चाहे कुत्ता जो होता है, कुत्ता आता है ना, तो कुत्ता भी होता है, बच, उसका छोटा छोटा बच्चा होता है, बहुत प्यारा होता है। तंगा बड़ा हो जाता है तो भाग यहाँ से, भाग भाग, डंडा लेके खरीदते हैं, ठीक है। तो बच्चा जो होता है ना, किसी का छोटा बच्चा बहुत प्यारा होता है। तो छेना का शाब्दिक अर्थ होता है हिरन का शावक के छोटा बच्चा। हिरन का शावक, क्योंकि हिरन बहुत प्यारा एक जानवर है, ठीक है ना, जो बहुत प्यारा लगता है देखने में। तो ये कहा गया है सेना का शाब्दिक शाब्दिक अर्थ होता है हिरन का शावक या बच्चा, ठीक है ना, बच्चा होता है। हिरन का बच्चा बहुत सुंदर, बहुत कोमल होता है। हिरन का बहुत बच्चा कोमल और क्या होता है, बहुत सुंदर और कोमल होता है, ठीक है ना। उसी प्रकार एक माँ के लिए उसका पुत्र छेना की तरह है। छेना का शाब्दिक अर्थ समझ गए, यानी कि एक शावक है, बच्चा है, बहुत सुंदर और बहुत प्यारा है। वही कहा गया है यहाँ पे छेना का अर्थ शाब्दिक अर्थ होता है हिरन का शावक या बच्चा।
हिरन का बच्चा बहुत सुंदर और बहुत कोमल होता है, ठीक उसी प्रकार से किसी भी माँ का बच्चा उसके लिए छैना की तरह है, क्योंकि उसका उसका जो बच्चा है बहुत कोमल है, बहुत प्यारा है, बहुत सुंदर है। चाहे कैसा भी बच्चा रहे, उसकी माँ के लिए सबसे बेहतरीन वही होता है। तो यही इसीलिए उसका माँ अपने पुत्र को छेना के रूप में देखते हैं, ठीक है ना। और ये क्वेश्चन देखो बारह और तेरह के एग्जाम में पूछा गया, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं मेरे दोस्त, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या है, अधिनायक का क्या अर्थ है। देखो मेरे दोस्त, अधिनायक की बात करें, अधिनायक का अर्थ क्या समझ लें। अधिनायक शीर्षक कविता में अधिनायक शब्द, क्या अधिनायक शब्द राजनेताओं के लिए प्रयुक्त हुआ है? किसके लिए? राजनेताओं के लिए प्रयुक्त हुआ है। अधिनायक शब्द का शाब्दिक अर्थ जनता का नेतृत्व करने वाला। जनता का अधिनायक का होता है अधीन, मतलब जिसके नेतृत्व करता है। जैसे कि अगर आप पहले होता था राजा, ठीक है ना, तो राजा होता था, राजा प्रजा का नेतृत्व करता था, जैसे राजा हुक्म देता था उस तरह से प्रजा कार्य करता था। आज बेसिकली राजनेता लोग हैं, प्रधानमंत्री अगर आप एक बार बोल देंगे कि दिया जलाना है तो दिया जलाना है, प्रधानमंत्री एक बार बोल देंगे कल सब घर पे एक पताका फहरना चाहिए हनुमान जी का, चाहे किसी का भी, ठीक है ना, चाहे एक तिरंगा फहरना चाहिए, तो आप लोग बात, यानी कि वो राजनेता है, उनका बात आपको मानना पड़ेगा, क्योंकि वो जनता का नेतृत्व कर रहे हैं, जनता ने उनको चुना है, तो उनका हुक्म सराखों पे, वही लिए कहा गया है उनका हुक्म सराखों पे है भाई। उसी तरह कहा गया है अधिनायक शीर्षक पाठ जो है, कविता जो है, जिसमें अधिनायक का शाब्दिक अर्थ जो होता है या अर्थ जो होता है वहां पे राजनेता, राजनेता के लिए प्रयुक्त हुआ है। और अधिनायक का जो शाब्दिक अर्थ है जनता का नेतृत्व करने वाला। जनता का नेतृत्व मतलब मेन होता है लीडर। लीडर समझते हैं, अगर आपके घर में भी आप एक लीडर होगा, आपके मम्मी आपको जो बोलती होगी, पप्पा जो बोलते होंगे आपको करना पड़ेगा, क्योंकि आपके लिए लीडर है वो। जैसे टीचर है, आप पढ़ने आए हो तो वहां पे टीचर एक बार शब्द कहते हैं भाई बाहर जाओ तो बाहर जाना होगा, आप खड़े हो जाओ तो खड़े होना, यानी कि एक लीडर की तरह पे आप एक नेतृत्व जनता हुए, आप यहाँ पे एक लीडर हुआ, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो गया हमारे दोस्त, यहाँ पे प्रयुक्त होता है, शाब्दिक अर्थ क्या होता है, नेतृत्व करने वाला, जनता का नेतृत्व करने वाला। आज के नेता, आज के नेता जनता के सच्चे नेता नहीं है, आज के नेता जनता के सच्चा नेता नहीं है, अपने व्यक्तिगत हित की चिंता में ही व्यस्त है। आज के नेता देखो अपने व्यक्तिगत, व्यक्तिगत मतलब था कुछ हित के लिए, खुद के हित के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने दोस्त के लिए, यानी कि जो भी परिवारवाद सीधा कर सकते हैं। आज का नेता नेता नहीं है, वह जनता के हित में कार्य नहीं करता, अपने हित में कार्य करता है, अपने हित में कार्य करता, अपना काम पहले, ठीक है ना। आपने नाम सुना होगा, अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता, आपने तो सुना होगा, ये तो डायलॉग बहुत पुराना है गाँव में। तो उसी प्रकार से अपना काम बन रही थी, जनता से क्या मतलब है, जनता का सिर्फ साल भर के अंदर पैसा खिलाना है, साल भर के अंदर लास्ट में काम दिखाना है और बस फटाफट फटाफट वोट लेना है। और जातिवाद तो खूब चल रहा है बिहार में, ठीक है, तो जातिवाद पर वोट पाना है, सिंपल बात है। काम कुछ करना उसे मतलब ही नहीं है, लोग लोग को क्या फर्क पड़ता है। तो ये कहा गया है कि जनता यानी कि आज का नेता सच्चे नेता नहीं है, वह अपने हित, अपने परिवार के काम करते हैं, अपने हित में काम करते हैं और अपने हित में ही काम करने में व्यस्त है, दूसरे से कोई मतलब ही नहीं है। तो ये बेसिकली अधिनायक का शाब्दिक करते समझ में आ गया। ये क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। माँ के लिए अपना मन संभालना कब कठिन हो जाता है? देखो, किसी की माँ, माँ का मन को संभालना, हृदय को संभालना कब कठिन है, इस पर बात करते हैं। देखो, बेटा खोकर माँ को अपना मन संभालना कठिन है। अगर किसी का माँ, किसी का माँ यानी कि कोई भी माँ का बेटा अगर खो देता है, खो देता है या उसकी मृत्यु हो जाती है, तो उसको मन संभालना बहुत कठिन होता है। किसी भी माँ के लिए उसका बेटा सबसे प्यारा, बेटी सबसे प्यारा होता है। अगर माँ का बेटा बेटी अगर कोई किसी वजह से, किसी कारणवश वह स्वर्ग सिधार गया, तो उसके मन को संभालना, उसको लगता ही नहीं है कि मेरा बेटा खो गया है, मेरा बेटा अब दुनिया में नहीं रहा। उसको ऐसा लगता है कि कहीं से मेरा बेटा आ गया। कहीं कोई भी व्यक्ति आता है तो उसको लगता है कि मैं मेरा बेटा आ गया, मतलब उसको मन में यह कभी खत्म होता ही नहीं कि मेरा बेटा आज की दुनिया में है ही नहीं। उसको मन कभी ये मानने के रौदार नहीं है, मानने की वो अपने मन को स्वीकार नहीं कर पाता है कि हमारा बेटा आज दुनिया में नहीं है। उसको ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं से घूम फिर के आ जाएगा मेरा बेटा। इसीलिए कहता है कि माँ, बेटा को खोने पर, ठीक है ना, बेटा खोकर माँ को अपना मन को संभालना बड़ा ही कठिन है, ठीक है ना। माँ को ऐसा लगता है, ऐसा विश्वास ही नहीं होता कि उसका पुत्र अब इस धरती पर नहीं है। उसको कभी ऐसा विश्वास नहीं हुआ कि हमारा पुत्र इस दुनिया में नहीं, इस धरती पर नहीं है, ठीक है ना। उसके भीतर, उसके भीतर एक भावना होता है, तो उसके भीतर न जाने क्यों यह यह भ्रम बनी रहती है। भ्रम मतलब अविश्वास, भ्रम बनी रहती है कि उसका मृत पुत्र अचानक कहीं से आ जाएगा, उसका मरा हुआ बेटा अचानक कहीं से आ जाएगा। उसके अंदर एक मन में भ्रम रहता है। ये केवल माँ का होता है, ज्यादातर माँ को। ऐसे किसी को अगर कोई व्यक्ति मर जाता है तो कुछ दिन बाद तो उसको भूल जाता है आदमी, लेकिन माँ नहीं भूलती है। माँ के अंदर ये भ्रम पैदा रहता है कि हमारा बेटा कहीं ना कहीं धरती पे है और हमारे पास कभी ना कभी आएगा लौट के, तो ठीक है, वही कहता है इस धरती पर नहीं है। उसके भीतर एक भ्रम होता है, भ्रम पैदा होता है, भ्रम बनी रहती है कि उसकी मृत, यहाँ पे मृत पुत्र अचानक कहीं से मिल जाए। वह नहीं जानती कि मरा हुआ व्यक्ति धरती पर पुनः जीवित नहीं हो सकता। अगर एक बार मर गया व्यक्ति वो जीवित नहीं हो सकता है, ठीक है ना। यह ममता है, यह उनकी ममता है, उनकी प्यार है। इसी वजह से उनको कभी भी ऐसा नहीं लगा, लगता है कि उनकी बेटा, उनकी जो पुत्र है वह इस धरती पर नहीं है। उनको यह भ्रम रहता है हरदम कि कहीं ना कहीं मेरे बेटा धरती पर है और एकाएक मेरे कहीं ना कहीं धरती पर, मतलब कहीं से वह व्यक्ति हमारे घर पे आ जाए, वह बेटा हमारे घर पे आ जाए। तो वही कहा गया है कि बेटा को, बेटा को खोकर माँ को मन संभालना, यहाँ पे जो मन है, चित्त है, दिल है, आप दिल को संभालना काफी कठिन होता है।
माँ को ऐसा लगता ही नहीं, कभी विश्वास नहीं होता है कि उसका पुत्र इस धरती पर नहीं है। उसके भीतर एक भ्रम है, भ्रम बने रहती है कि उसका मृत पुत्र अचानक कहीं मिल जाए, ठीक है ना। वह नहीं जानती, वह ये चीज को मानने का रवादार नहीं है कि मरा हुआ व्यक्ति कभी धरती पर वापस पुनः जीवित नहीं हो सकती है। और यह ममता है, यह प्यार है माँ का, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं मेरे दोस्त। अगला क्वेश्चन तीस नंबर क्वेश्चन है, हृदय की बात का क्या अर्थ है। क्वेश्चन है हृदय की बात का क्या अर्थ होता है मेरे दोस्त, इस पर बात करते हैं। और प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में पीडीएफ नोट्स रेडी हो चुका है आपके एग्जाम के लिए, लेने के प्रयास करना, नंबर दिख रहा है कंटेक्ट कर लेना, bihar board के लिए स्पेशल आपको मिल जाएंगे। हृदय की बात क्या है, ठीक है ना, हृदय की बात का क्या अर्थ होता है मेरे दोस्त, तो आपको तो बात करें हृदय की बात का अर्थ सच्चे मार्गदर्शन। सच्चे मार्गदर्शन मतलब होता है सच्चा कोई रास्ता दिखा दे, क्योंकि आज के दुनिया में सच्चा मार्ग ना दिखाकर अपने हित के लिए अगर अगल बगल से आप कोई सहायता मांगते हैं तो वो गलत राह दिखाता है, सच्चा राह नहीं दिखाता। तो ये कहा गया सच्चे हृदय, हृदय की बात, हृदय की बात का क्या अर्थ है, तो हृदय की बात का अर्थ है सच्चे मार्गदर्शन, सच्चे दिशा दिखाना। कवि कहते हैं कि जब लोग अधिक अधिक शोरगुल में परेशान, आप परेशानी महसूस करते हैं, करते हैं तो चेतना शून्य होकर नींद के आगोश में, आप आगोश में जाना चाहता है। अगर जो कोई ज्यादा अगर परेशानी में है तो चेतना जो आपके अंदर जो मन है, जो आपका मस्तिष्क है, आपका शरीर है, वो आराम खोजता है। अगर ज्यादा टेंशन में है तो आप आराम से सो जाइए, आपका मन चित्त हल्का हो जाएगा। तो वही कहा गया हृदय के बात का सच्चे मार्गदर्शन है, सच्चे मार्गदर्शन होता है। कभी कहते हैं कि लोग अधिक शोरगुल में, शोरगुल में परेशानी महसूस करते हैं, ज्यादा शोरगुल हो परेशानी महसूस करेंगे तो चेतना शून्य होकर, चेतना एकदम टेंशन फ्री होकर वह आगोश, सोने के आगोश में, नींद के आगोश में जाना चाहता है। यह तीस नंबर क्वेश्चन था, इक्कीस, दो हजार इक्कीस के एग्जाम में पूछा गया है। यहाँ तीस क्वेश्चन खत्म होता है। तो इस लेक्चर में मेरे दोस्त दस क्वेश्चन रहेगा, फिर आपको नेक्स्ट लेक्चर नेक्स्ट वीडियो में लेके आएंगे मेरे दोस्त। जब तक के लिए मेरे दोस्त इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। तो thank you watching for this video. तब तक के लिए आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, पीडीएफ नोट्स लीजिएगा, एक बार पूरा पीडीएफ मिल जाएगा, नंबर दिख रहा है कंटेक्ट कर लेना मेरे दोस्त। Thank you watching for this video. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।